Hi friends, कैसे हैं आप? Stock market में जितने भी लोग आते हैं वो या तो trader होते हैं, वो निवेशक होते हैं और कुछ एक ऐसी category होती है stock market में काम करने वालों कि जो ये चाहते हैं कि उनका पैसा उनको कुछने कुछ returns निकालके देता रहे Bank FD से कुछ ज़्यादा मिलता रहे या कम से कम उतना तो मिलता रहे Safe Returns वो Expect करते हैं और इसी category में हम ऐसे stocks को nominate करते हैं जिनको हम कहते हैं Dividend Paying Stocks दोस्तों बहुत साई companies है साड़े 4000 से ज़्यादा shares listed है हमारे NACBSC के अंदर मिलाके उनमें से कुछ companies है जो हर महीने कोई ने कोई company dividend दे रही होती है जुलाई के महीने में आज कुछ दिन निकल चुके हैं और आने वाले बचे हुए 15 से 20 दिनों के बीच में कौन-कौन से ऐसे companies हैं जो dividend दे सकती है ऐसे कुछ 17 companies में आपके सामने लेके आ रहा हूँ अगर कमपनी प्रोफिट कमा रही है तो वो अपने शेरोलर्स को खुश करने के लिए अपने प्रोफिट में से कुछ इससा आपको dividend के रूप में दे सकते हैं अब इसको पढ़ने कोशिच करें जो Google पे बहुत ऐसी लिए अवेलिबल है that a company gives to its shareholders मतलो जो shareholder है उसी को dividend मिल सकता है ऐसा नहीं है कि non-shareholders को dividend मिल जाए ऐसा कभी नहीं होता है dividends can be issued in the various forms such as cash payment, stocks और any other form a company's dividend is decided by its board of the directors जी हाँ, directors ही divide करते है, board decide करता है and it requires the shareholders approval however, it is not obligatory, मिला कोई obligation नहीं है जवरस्ती नहीं की company को dividend देना ही देना अगर company profit कर रही है तो उसको कोई savvy का rule हो कोई exchange का rule हो, कोई NST का rule हो जी नहीं, किसी company act का भी कोई ऐसा rule नहीं है कि company को dividend pay करना ही करना है dividend is usually a part of the profit that a company shares with its shareholder absolutely crisp तो आप ये में सोची कि अगर आपकी company profit कर रही है तो आपको dividend देगी उसका अधिकार है जी नहीं, आपका कोई अधिकार नहीं है company की मर्जी है, आपसे share करना चाहती है तो ही वो dividend pay कर सकती है अब इसके साथ एक word जुडा रहता है ex-dividend date लोगों को ये नहीं मालूम होता कि हम shares कब खरीदे हमारे पास shares कब तक होने चाहिए कि हमें dividend की eligibility हो जाए पहले होना चाहिए तो ex-dividend is the date of the stocks that is usually set one business day before the record date मतलब record date से एक दिन पहले तक आपको वो share आपके account में होना चाहिए if you purchase a stock on its ex-dividend date or after you will not receive the dividend that means अगर dividend date का जो ex-date है उस दिन या उसके बाद आपके shares को purchase कर रहे है तो आपको dividend नहीं मिलेगा for example अगर 15 जुलाई किसी की ex-dividend date है तो आपके पास 14 जुलाई को वो share आपके पास होना चाहिए एक दिन पहले तक आपके आपके आस वो होना ही चाहिए if you purchase before the ex-dividend date you get the dividend तो उमीद करता हूँ आपको सामझ में आ गया होगा कि इसके dividend जरुव मिलेगा तो सुल आइए जानते हैं कि dividend लेने के लिए सबसे Basic और सबसे Important requirement कहा है とश्य है ????? Spaß drought you have to have a demand account आपके ऐस demand account कर नहीं है तो शेर रखेंगे कहाँ इसवह demand account बहुत मसता है और अगर आप new है इस market में आना चाहँ रहे हैं इस market का हिस्सा बनना चाह रहे हैं, ये वीडियो आप फर्स राइम देख रहे हैं, आपके आस कोई डीमेट अकाउंट नहीं है, तो प्लीज गो एंड ओपन यूर फ्री डीमेट अकाउंट, या पेड अगर अकाउंट भी खोलना चाहते हैं, जिसकी MCs दोसो तीन सोर बे होती ये दो बहुत सारे इंडिया के जो best brokers हैं, उनके list मैंने, उनके link मैंने इस वीडियो के description में दे दिएगे, in fact आप किसी भी वीडियो में जाएंगे, तो आपको लिंक मिल जाएंगे, जिन में से कुछ नाम है, जिरोदा, अपस्टॉक्स, एंजल ब्रोकिंग, एलेस ब्लू, इंडिया इंफलाइन और बहुत सारे और जिसके साथ एंडियो में इस वीडियो में डालता रहुआ, अगर आप मेरे content को पसंद करते हैं, आपको लगता है कि वीडियो काम की है, आपको मेरा style पसंद करता है, अगर आपको लगता है मेरी महनत अच्छी है, मैं आप तक वो message पहुचा पाता हूँ, उस जोश से, उस energy से, उस motivation से, तो please subscribe this channel and do hit the bell notification and kindly, kindly like, press button if you like it, अगर आप पसंद करते हैं, comment डालना चाहते हैं, तो please video के निचे comment जरू कीजिए, आपकी comments में motivate करते हैं, मैं एक, एक comment को personally पढ़ता हूँ, उसको reply करता हूँ, so that you get to know that your comments are actually read in this video, so please kindly watch the full video, do not miss even a single slide, सबसे पहला नाम इस खडी में आता है, About India का 17,250 रुपे का शेर है, 120 रुपे पर शेर का final dividend इसने डिकलेर किया है, और 155 रुपे पर शेर का special divinity offer कर रही है, ex-dividend date है, इसकी 19th July, the second share in the list is, Alembic Pharma, जिसकी price है 975, dividend डिकलेर कर रही है, 14 रुपे परती शेर का और ex-dividend date, इसने अनॉंस किया है, 19th July, next share is Apollo Ties, आपने सुना ही होगा, बहुत ही common share है, current market price है 228 रुपे, dividend इसने डिकलेर किया है, 3.5 रुपे पर शेर, and ex-dividend date is 15th July, that means, 14 July तक अगर या 15 July से पहले पहले तक अगर आपके पास ये share है, तो आप इसके dividend के हगदार हो जाएंग dividend pay का रही है, 7.50 पैसे का, ex-dividend रहेगी 15th July, इसका अगर ये भी आपको 15th July से पहले पहले 14th July तक आपके account में shares होना ही चाहिए, उसके बाद company का नाम आता है, Billasoft, 387 रुपे अगर market price है, dividend इकलेर किया है 2.50 रुपे पर शेर का, और ex-dividend date 15th July, ये भी 14th July तक आपके account में shares होने चाहिए, and the next is Amaraja Batteries, battery बनाने वाली बहुत ही बड़ी company, after excite, current market price is 7.40 रुपीज, dividend है 6.00 रुपीज पर शेर, ex-dividend will be 29th July, तो आपके आस काफी time है, आप इस share के बारे में सोच सकते हैं, इसके analysis कर सकते हैं, next comes here the Century Inc. current market price is 4.12 रुपीज, dividend है 8.00 रुपीज पर शेर, ex-dividend है 30th July, दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले, प्रीज अगर आपने चैनल को भी तक subscribe नहीं कहा है, तो do subscribe to the channel and hit the bell notification so that you don't miss any of my notifications, then if you want to subscribe to the best stock delivery service, go to my website, stockspatshala.com, s-t-o-x-p-a-t-h-s-h-a-l-a.com, और वहाँ पे जाके पे सक्षेर में जब आप जाएंगे, दुब आप Next is Kora Mandil, current market price is 892, dividend is 6 rupees per share which is announced and ex-dividend date is 15th July, so try, if you want to buy this share, 15th July से पहले पहले आपके पास होना चाहिए, 15 July है, 15 July के बाद लेंगे नहीं होगा, next comes the Godway Philip India Limited, जो tobacco products बनाती है, 1012 rupees का current market price है, dividend is 24 rupees per share which is declared and ex-dividend date is 24th July, तो काफी टाइम है, stock को सढ़ी करने के लिए, Next comes in the list is VST Industries, current market price is 3600 rupees around, dividend is 114 rupees per share, ex-dividend रहेगा 16th July, जी हाँ, अभी टाइम है, 2-3 दिन बचे हुमे है, Kirla Oscar Ferris is next company, current market price is 272, dividend declared is 3 rupees per share, ex-dividend date is 15th July, थोड़ा साई time बचा है, तो go and get your share if you want to buy this share, Next comes Goody Attire, current market price is 1133, dividend is 98 rupees per share, ex-dividend will be 4th of August, तो थोड़ा सा time है, Hero MotorCop is next share, current market price is 2899, dividend is 25 rupees per share, and ex-dividend date is 22nd July, Guys, मैं आपको पता तूँ कि जब भी कोई share dividend pay करती है, तो उस company का share उतने रुपे से गिर जाता है, वो ex-dividend हो जाता है, उसका effective price वहाँ चला जाता है, उसके फिर फिर उपर चलता है, अगर वो company अच्छी होती है, तो आपको at least वो dividend रुपी, dividend का जो amount है, वो आपको eat up करने को मिलता है, आपको extra compounding में वो dividend help करता है, Next, हमs Jyoti Labs आपने सुना ही होगा, current market price is 175, dividend declared is 4 rupees per share, ex-dividend date is 20th July, काफी time है, and comes next is new gen software, current market price is 703, dividend declared is 3.5 rupees per share, ex-dividend date is 15th July, धोड़ा ही time बचा है, and a big company is Tidewater Oil, 16,729 रुपेगा, वहावए 16,729 रुपेगा, वहावए 16,729 रुपेगा, is the current market price, dividend declared is 4,000% क्योंकि face value 5 रुपेगी है, 200 रुपे परती शेर का dividend company है, तो 4,000% का dividend yield हो जाता है, ex-dividend yield date is 19th July, go and study this company if you want to have it, so go and enjoy this channel, and this is my channel, where I keep posting my videos, और हाल फिलाल में मैंने एक operator मैंने नाम रखा, लोगा ने कहा सरे बैंक निफ्टी के operator नहीं है, these are the tip provider, जो fraud लोग हैं, वो कहीं भी हो सकते हैं, guys मेरी आप से request है, ये गुजराती, गुजराती कर ये किसी को बद्लाम ना करें, मैंने इस वीडियो में कहीं भी किसी गुजराती का जिक्र नहीं कहा है, मैंने बताया कि fraud लोग कैसे call करते हैं, उनको tackle कैसे करना है, ये fraud कहीं भी हो सकते हैं, पूरे हिंदुस्तान में हो सकते हैं, हिंदुस्तान के भाहर हो सकते हैं, में इनको tackle करना आना चाहिए stock market में आये हैं पैसा बनाने के लिए कोई भी भार का आदमिया कि आपके पैसे को भरबात करके चला जाए इसका हग किसी को नहीं देना, go and study अगर आप अपनी knowledge को improve करेंगे you can tackle these people as I have tried so I really wish कि ये videos आपकी काम आएंगी, to share these videos क्योंकि आपको लगता है कि knowledge पे सब का आधिकारत आपको share करना ही चाहिए, thank you so much for watching this video, मिलते किसी नई informative video में, bye bye, jahin